कोई वस्तू, कोई भोजन आप बनाकर लेकर गए हो, कोई पकवान आप बनाकर लेकर गए हो, कोई फल लेकर गए हो, यदि शिवलिंग पर वो पकवान, वो मिठाई, वो फल तच हो गया, तो वो खाने के योग्य नहीं रहता, वो घर पर लेकर मताना, मंदिर में ही छोड़ क यदि भोजन पक्वान, मिठाई शिवलिंग यहां पर है और भोजन का भोग तुमने इतनी दूर से लगाया है फल इतनी दूर रखा है वो शिवलिंग पर टच नहीं करा गया है तो उस परशाद को, उस फल को अपा सकते है उसको खा सकते है पर जो शिवलिंग पर टच हो गया फिर वो केवल नंदी, श्रंगी, भ्रंगी, प्रेतों का, भूतों का, आहुतों का भाग होता है प्रेत भूतों, आहुतों का, वो फिर खाने योगी नहीं है यदि नर्वदेश्वर महादेव है नर्वदा जी के जल से कोई शिविलिंग प्रगठ हुआ है नर्वदा जी के जल से कोई कंकर से नर्वदा के जल से अगर कोई शिविलिंग प्रगठ हुआ है उस शिविलिंग की स्थापना कहीं पर है या आपके घर में हैं तो उसको कुछ भी टच हो जाए वो पासकते हो पर बाकी के शिविलिंग को इस पर शकिया हुआ नहीं पासकते केवल एक नर्वदेश्वर महादे नर्वदा के जल से कई लोग कुछते हैं ये साप है कौन ये सरप है कौन तो उसको बताओ ये भगवान शंकर के गले में जो एक साप पड़ा हुआ है ये भगवान विश्णू है और शंकर भगवान के सिर पर जो जटा में साप दिखता है वो हात में साप बंदे रहते हैं वो दो हातों में कमर पर, सिर पर केशो पर जो साप पाँच नजर आते हैं वो तो बताओ ये संकर भगवान की पाँच लड़किया है जया, विशहरा, शामली बारी, दो तली और देव ये पाँचो लड़किया भगवान संकर के इर्द गिर्द हुनती है आस पास प्रमन करते हैं ये श्व की बेटियां भगवान संकर के साथ ब्रमन करते हैं पाँच जया, विशहरा, शामली बारी, दो तली और देव ये जो पाँच पुत्रियां थी शंकर भगवान की ये वासुकी को दी गई थी महाराज क्योंकि ये सर्पकी योनी में थी इसलिए ये वासुकी नाग को प्रडान करी गई थी वासुकी नाग कौन सा? जिसने मन्थन कराया वासुकी नाग कौन सा? जिसके फण पर पून प्रत्वी बिराज माने वासुकी नाग कौन सा? जो निरंतर देवताओं के हित के लिए कारे करता रहता एक पान के पत्ते के ऊपर जो चंदन से शंकर के नाम पारवती का नाम और ब्रह्मानी सरसती का नाम लेकर शिव को समरपित कर दे महाराच उसकी भी तिथी बताईए बड़ी सुंदर है जब रवी का पुश्य योग पड़े रवी पुश्य नक्षत्र हो रवी का पुश्य योग पड़े उस समय पान के पत्ते पर चंदन से शंकर पारवती और सरसती का इस्मर्ण करकर जो शिवलिंग के ऊपर उस पान के पत्ते को चड़ा कर पाँच बेल पत्र, तीन समी पत्र समर्पित कर देते हैं, उस बच्चे से चड़वा देते हैं वो बच्चा कभी पढ़ने में कमजोर नहीं होता, विध्या में बढ़ता ही पढ़ता है पलटकर माबाप को देखना ही नहीं पढ़ेगा बच्चे को कभी भी मां को कहना ही नहीं पड़ेगा की पड़ने बैए को खुद पड़ेगा रुची से पड़ेगा पाँच बेल पत्र तीन समीपर समर्पित कर दें भगवान शंकर का इस्मरण करें और उस बच्चे को प्रणाम करवा कर वापिस लेकर आए बच्चा विध्या में परवल होता है विध्या परकट भगमान शिवत देने वाला है सरसती को स्वरवोदे शिव महा पुरान की कथा लिंग पुरान की कथा बिश्नु पुरान की कथा पद्मा पुरान की कथा कहती है कि किसी बच्च के नीचे जिन ब्रक्षों का गुनगान हमारे शास्तर करते हैं जिन ब्रक्षों का गुनगान हमारी पुराने करती हैं उन ब्रक्ष के नीचे अगर एक मंतर का मनका भी फेरा जाए तो उसका पुन्ड हजारों गुना प्राप्त हो जाता है आप रूप प्राप्त होता है अपने आप आप ची सुखुनने को करना चाद है मेरा बहुत नहीं वेदन है माराज बहुत प्रियास करा करे प्रियास करना अगर हाथ के मन के की माला भी नहीं और किसी बीपल के फेड़ के नीचे पंदरा मिनिट बेटने का मुका मिल गया आउले के ब्रक्ष के नीचे पंदरा मिनिट बेटने का मुका मिल गया किसी आउले के ब्रक्ष के नीचे पंदरा मिनिट बेटे हो ओम नमो नरायन का मंत्र का इस्मन कर लो ओम नमो भगवत वासुदेवाई का जाब कर लो उसका फल चोगना हज्जारो गुना प्राप्त हो जाता है शमी के पेड़ के नीचे बेठे हो श्री शिवाए नमस्तु भ्याम का जाप करिये चोगना गुना फल मिलेगा हज्जार गुना फल बेल पत्री के पेड़ के नीचे गए हो ओम नमस्षिवाए नमस्षिवाए ओम का जाप करिये फल मिलेगा उस फल को हमें पाना कई लोग करते हैं माराज हम पूजन बहुत करते हैं हम पाट करते हैं हम अर्चना करते हैं हम बरत रखते हैं हम उपासना करते हैं हम दान करते हैं हम पुण्न करते हैं, हम सत्कर्म करते हैं, उसके बाद भी दुख क्यों है, हम कुजन तो कर रहा है, आपके पेट में दर्द हुआ, मानलो आपके सिर में दर्द हुआ, अब सिर में दर्द हुआ तो आपने गोली तो खाई, एनसिन भी खाई, क्रोसिन भी खाई, डिस्परिन भी खाई कॉम भी फ्लैम भी खाई ना जाने काका कि गोलियां खा गंगे सिरमें दरद था और 4-5anov की या के गोलिशन के बाद में आफ में लेक्षन पारवती खंड को अच्छे से पढ़िये, तो उसमें बताया है, उसमें वर्णन किया है, हम पाट करने बेठे, इतनी बड़ी पोथी लेकि लेके लोग बेठ जाते हैं, फिर यह पढ़ लिये, गीता जी का ध्याय पढ़ लिया, ये पड़ लिया, ये चालीसा, डुर्गा 90, शिव celी सा, तांडव, ये, वो, ये मंत्र जपलो, वो मंत्र जपलो, फिर कोई महाराज बता गिया, वो मंत्र जपलो, ये वाला देवताला के अलमारी में रख लो, इती बड़ी पूजन की अलमारी, बस इतनी बड़ी, जादा से अगुण को लिए है शारा देवी देव तो हही बेठा पित्र देव ये देव कुल देवी संग देव घंटी देव दिया देव सांब उसीने गलेजी शंकर जी अन्मान जी रामजी सब धरा बड़ा और पूजन करने सुबह से आई सुबह से इतनी सी सक्कर लाई कटोरी में इतनी सी सक्कर कटोरी में भगवान को निला धुला के कटोरी धर दी इतनी बड़ी अलमारी में सारा दे होता है सा कसा कसा या बेटा है सारा दे और तीरत करने फिर गई तो गणेजी स संकर भगवान से बोले पिता जी फिर जा रही है, संकर भगवान बोले बेटा खसक के बेटो फिर पकड़ के लाएगी किसी, फिर लाएगी किसी, फिर ली आई, फिर रख दिया, उजन करने आई, कलास रख दिया, मंदिर में ढूल गया, भगवान पूरा गीला हो गया, जने जी संकर जी से बोले पिता जी पूरा गीला करके चली गई, संकर भगवान बोले बेटा तो कली आएगी, दिया लगा के गई, अब तो गीले में बेटो, अब नहीं आने बहुत भ्यान देना साथ इस कथा को आपके उपर लेकर समझाया जा रहा है, क्योंकि श्युम महापुर रामरक्षा इस्त्रोद का पाट करो, तो पहले हनमान चालीसा पढ़ो, फिर रामरक्षा इस्त्रोद करो, शिव चालीसा, दुरगा चालीसा, गणेश चालीसा, हनमान चालीसा, गायत्री चालीसा, इन चार पाट चालीसा को एक साथ कभी नहीं पढ़ना, एक चालीसा यदी कि एक मंत्र की माला जपर ऑमनमा भगवतिवा सुदेवाई जपा या संकर जी का मंत्र जपा या गुरू का मंत्र जपा या वो मंत्र जपा उस मंत्र को जपने में बीच में कुछ गेप होना चाहिए एक सातरटा मार पे ओमनमम बगवतिवा सुदर जबनांद ठोलो जपा पूरा पार्ट सपार्ट सब ख़िध और नियुदान करूँगा फिर पार्थिव शिविलिंग का निर्मान करकर जो पूजन करते हैं उनसे निवेदन रात्री भर संकर का शिविलिंग पार्थिव शिव स्विलिंग रात भर मत रखीये कई माताओं को पुरसत नहीं मिलती अभिषय कर्वा लेते हैं गरमें परांमन लोग अभिश्य क्रवा देते हैं और उर संकार भगवान रात भर बेखे ए लेते हैं पार्थिव शिविलिंग रात्भर तुमारे घर में नहीं हो ना चाहिए। तो ब्रह्मन स्वेत मैटी का छत्रीय लाल मटी का वैश पीली मटी का उर्सुद्रकाली मिटी का शिविलिंग का निर्मान करें। रात भर शिवलिंग को ना रखे, शंकर भगवान के प्रशाद को रात भर नहीं रखना कहीं श्यू मंदर में गयो और प्रशाद मिला भी आपको बैसे तो शंकर जी के मंदर में प्रशाद नहीं मिलता क्यों? तो लिंग पुराण के अंदर और श्यू महा पुराण के अंदर बर्णन किया गया कि भगवान संकर ने नंदी को वचन दिया था सुनो नंदी शंकर भगवान से नंदी कहता है हमारा भरण पोशन कैसे हो शंकर भगवान कहते हैं नंदी मेरे शिवलिंग पर यदि कई लोगों को थोड़ा ध्यान दीजेगा है, बहुत कथा पर बहुत ध्यान देना, श्यू महापुरान की कथा है, बार बार ऐसी कथा नहीं मिल सकती आपको, सुनोगे आप अपनी जगा पर बहुत वक्ता हैं, बहुत परिम से बास्ते हैं, पर जो कथा रस्तत्व से आ श्री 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 झाल झाल